नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल technical MCQ में। फ्रेंड्स, हमारे चैनल पर हम आपके लिए रेगुलर क्लासेस चला रहे हैं, क्लासेस आपके टेक्निकल थ्योरी की। फ्रेंड्स, आज होने वाली है 23 क्लास, 22 क्लास पहले ही हो चुकी है। अगर आपने नहीं देखी है तो मैंने यहाँ आई बटन में आपको लिंक दे दिया है। यहाँ हमने 22 क्लास में 33 तक क्वेश्चन किए थे। आज हम 34 से क्वेश्चन करने वाले हैं। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं 34 क्वेश्चन लिखा है, जो हमारे forging tool, hammer, sledge block, anvil एवं अन्य औजार से होने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, इससे पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब का बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, ताकि आपको आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले प्रोवाइड हो सके। तो चलिए फ्रेंड्स, आप ज़्यादा समय न गवाते हुए हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, जो हमारा थर्टी फोर क्वेश्चन है, थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ आपके लिए। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ ध्यान से थर्टी फोर्थ क्वेश्चन क्या लिखा है, चित्र में प्रदर्शित इस क्वेश्चन को मैं पढ़ रहा हूँ, आपको ध्यान से देखना है। एक सेकेंड फ्रेंड्स, मैं आपको बता रहा हूँ कौन सा क्वेश्चन है हमारा। ये रहा वो क्वेश्चन। चित्र में प्रदर्शित संडासियों को पहचानें और कूटों की सहायता से सही उत्तर का चुनाव करें। Identify tongs in figure and choose answer with the help of following codes. तो फ्रेंड्स, यह क्वेश्चन जो था हमारा यूपी आरवीयूएनएल की परीक्षा में पूछा गया था, टेक्नीशियन ग्रेड टू fitter के एग्जाम में। तो ये बताना आपको, टोंग्स के नाम बताना, पहचानना है। तो फ्रेंड्स, ये चार ऑप्शन आपके सामने, थोड़ा सा मैं इसे जूम आउट करता हूँ, देख लीजिए फ्रेंड्स, ये देख, ये रहे आपके सामने ऑप्शंस। तो बताइए फ्रेंड्स, जो पहली टोंग्स है हमारी वह कौन सी है? ये जो टोंग्स है वह कौन सी है? पिकअप टोंग्स है, होलो राउंड टोंग है, स्क्वायर माउथ है या फ्लैट माउथ है? तो आपने सही पहचाना, ये जो टोंग है हमारी वो है वर्गाकार यानी स्क्वायर माउथ टोंग है। ठीक है फ्रेंड्स, ये हो गई स्क्वायर माउथ। अब इस पर आते हैं बी वाली, कौन सी है ये टोंग? तो ये जो है वो है आपकी फ्लैट, इसे बोलते हैं हम फ्लैट, सपाट। ठीक है फ्रेंड्स, ये है सपाट हमारी टोंग यानी फ्लैट माउथ। और उसके बाद आते हैं सी पर। तो फ्रेंड्स, ये जो सी वाली दिख रही है आपको ध्यान से देखें इस टोंग को, सभी फिगर को ध्यान से देखना है आपको, तभी आप समझ पाएंगे। ये जो है वो है पिकअप टोंग, इसे कहते हैं हम पिकअप टोंग। फर्स्ट आपका सही है यहाँ पर। और ये जो आखिरी वाली है ये है आपकी होलो राउंड टोंग। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? यहाँ पर होगा आपका ऑप्शन ए, यहाँ पर सही हो जाएगा। यानी ए जो है वो है हमारी थ्री लिखा है, यानी क्या हो जाएगा, वर्गमुखी यानी स्क्वायर माउथ हो गई। बी में लिखा है फोर, तो जो हो जाएगी सपाट यानी फ्लैट माउथ। सी में वन लिखा है मतलब पिकअप हो गई। और हमारी डी जो कि ये वाली टोंग है हमारा, जो लास्ट बच जाती है वो कौन सी है, होलो राउंड टोंग। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार से थे इनके सभी के नाम। आगे बढ़ते हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं हर आंसर आपको डिटेल में बताया गया है विथ एक्सप्लेन, तो आप यहाँ पर भी देख सकते हैं कितने अच्छे से हमने एक्सप्लेन करके बताया है यहाँ पर। फ्रेंड्स, अगर आपको इस पीडीएफ को खरीदना है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड की गई है, वहाँ जाकर आप इससे आसानी से खरीद सकते हैं, चेक जरूर कीजिएगा एक बार। चलिए फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा थर्टी फाइव, क्या है ध्यान से देखें इस क्वेश्चन को।
Thickness of anvil has been in range of, मतलब आपको बताना है निहाई की मोटाई की सीमा क्या होती है, किस रेंज में होती है थिकनेस एनविल की। तो फ्रेंड्स ये चार ऑप्शन आपके सामने, ये पे again UP RVUNL technician grade second fitter के परीक्षा में पूछा गया था। तो बताइए फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर क्या हो सकता है? आपने सही समझा, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर है। 20 से 25 एम mm होती है निहाई की मोटाई यानी थिकनेस। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा 36 क्या है? शक्ति हथौड़ा आरी में क्रकंचन घटित होता है, यानी नहीं समझ में आया तो मैं इंग्लिश में पढ़ के बता देता हूँ। Swing in a power hammer hexa takes place only on. तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, जब हम हेक्सा को चलाते हैं पावर हेक्सा को, तो आप जो है उसका जो फर्स्ट स्ट्रोक होता है उसमें पावर देते हैं और जो रिटर्न स्ट्रोक आता है उसको रिलीज, मतलब हल्का आता है वो। तो यहाँ राइट आंसर क्या होगा, वहाँ यहाँ पर आएगा फॉरवर्ड स्ट्रोक में पावर देते हैं, जैसा कि नीचे एक्सप्लेन करके भी बताया हुआ, शक्ति हथौड़ा आरी में कंचन अग्र स्ट्रोक में घटित होता है। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा जो कि है 37। ध्यान से देखें इस क्वेश्चन को फ्रेंड्स, ये रहा आपका 37 क्वेश्चन, ये रहा। Which hammer is favourite for a fitter, एक fitter के लिए पसंदीदा हथौड़ा कौन सा है? तो बताइए फ्रेंड्स, सभी fitter वाले बताएं हमें कौन सा हथौड़ा आपको पसंद है। UPRVUNL technician grade second fitter की परीक्षा में क्वेश्चन पूछा गया था। राइट आंसर क्या हो सकता है मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं या अभी बताएं क्या हो सकता है, आप गेस कीजिए। यहाँ जो राइट आंसर है वो ऑप्शन है बॉल पेन जो हथौड़ा होता है फ्रेंड्स, वह होता है हमारा फेवरेट हथौड़ा, क्योंकि बॉल पेन हैमर से बहुत से काम आ जाते हैं आपके, उसमें हो जाते हैं, नेकिंग हो जाती है आपकी, हैमरिंग हो जाती है अच्छे से, और ये बहुत ही हल्का और आसान होता है यूज़ करने में, इसलिए जो हम बॉल पेन हम जो हैमर होता है हमारा उसका प्रयोग ज़्यादा करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा जो कि होगी 38। फ्रेंड्स इस क्वेश्चन को करने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि हमारे चैनल पर टेस्ट सीरीज जो है चल रही है, दूसरा टेस्ट भी हो चुका है, अगर आपको देना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी आपको। फ्रेंड्स ये टेस्ट जो आप लोग ने दिया है उसको देखकर मेरा दिल बहुत ही खुश हो गया, क्योंकि अधिकतर लोगों ने वहाँ 145 लोग अटेंड कर चुके हैं वो टेस्ट को, और लगभग 80 लोगों के जो मार्क्स आए हैं वो काफ़ी अच्छे आए हैं। तो मेरे को ये देखकर बहुत ही अच्छा लगा कि आप लोग निरंतर जो है तैयारी आपकी कर रहे हैं। और फ्रेंड्स मैं आपसे ये गुजारिश करूंगा कि ऐसे ही टेस्ट हम निरंतर अपने जो चैनल पर प्रोवाइड करते रहेंगे। फ्रेंड्स हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पर हम ये टेस्ट की जो लिंक है वो भी डालते हैं, तो अगर आप नहीं जुड़े हैं व्हाट्सएप ग्रुप से तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड की गई है, वहां जाकर आप पहले व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ जाएं, क्योंकि वहीं पर हम जो है आपको एक्स्ट्रा मटेरियल दे रहे हैं टेक्निकल थ्योरी का। अब बात आती है फ्रेंड्स की नेक्स्ट जो आपका टेस्ट होने वाला, क्योंकि आप लोग यही सोच रहे होंगे कि सर हमारा जो नेक्स्ट टेस्ट है वो कब होने वाला है। तो फ्रेंड्स कल होगा आपका टेस्ट, मतलब कि 19 चार दो हज़ार बीस को शाम पाँच बजे, जैसा कि आप लोगों को पता है, पाँच बजे मैं आपका टेस्ट लूँगा। मतलब पाँच बजे से पहले आपको एक वीडियो प्रोवाइड की जाएगी जिसमें आपको सूचना दी जाएगी कि आपको पास कोड क्या है। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, हमने एक ये नया जो है वो ऐड किया है पास कोड। फ्रेंड्स हर टेस्ट का पास कोड अलग होगा और पासकोड आपको जो वीडियो आएगी उस समय उसमें बताया जाएगा, तो आपको वीडियो को ध्यान से देखना है, तभी बिना पासकोड के आप टेस्ट में एंटर नहीं हो सकते। तो आपको पासकोड अच्छे से देख लें, बहुत बड़ा ही सिंपल मैं पासकोड रखूंगा और हर टेस्ट का अलग पासकोड होगा। मैं आपको बता दूं, नहीं तो आप समझें कि जो प्रीवियस प्रीवियस जो टेस्ट था उसका पासकोड नहीं चलेगा, हर बार हम चेंज करेंगे पासकोड को। तो फ्रेंड्स मैं यही जानकारी आपको देने वाला था कल आपका मार्किंग चैप्टर से। फ्रेंड्स आप चैप्टर भी सुन लीजिए, मार्किंग आपका मार्किंग टूल, मार्किंग टूल से हमने आपका कल का टेस्ट रखा है जिसमें आपकी क्वेश्चनों की संख्या बढ़ा दी गई है। थर्टी क्वेश्चन संख्या हो गई फ्रेंड, ट्वेंटी से थर्टी, अब थर्टी से फोर्टी, फोर्टी से फिफ्टी तक भी हम क्वेश्चन को लेकर जाएंगे। पहले आप लोगों का रिस्पांस देख रहे हैं कि आप टेस्ट को कितना प्यार दे रहे हैं। वैसे भी आप लोगों मुझे चैनल पर बहुत ही सपोर्टिंग लग रहे हैं, आप लोग प्यार बहुत दे रहे हैं, तो इसके लिए आपका धन्यवाद। आप ऐसे ही चैनल को प्यार करते रहें। आपका technical MCQ जो चैनल हमने आप लोगों के लिए ही बनाया है फ्रेंड्स, मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप भी ऐसे ही हमको निरंतर लगातार प्यार जो है आपका प्यार दिखाते रहें और लोगों को भी अपने चैनल से जोड़ने की कोशिश करें, क्योंकि फ्रेंड्स ये चैनल मेरा नहीं आप लोगों का है, हमारा चैनल है। तो हमारी फैमिली को हमको और भी बढ़ाना है, ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे स्टूडेंट जो पढ़ने वाले हैं, जो आईटीआई स्टूडेंट हैं, जो पढ़ने में इंटरेस्ट है जिनका, उन लोगों को आप लोगों को ये लिंक को शेयर करना है। आप हमारी जो क्या बोलते कि टे, जो हमारी टेस्ट की लिंक है उसे भी शेयर करें और जो हमारे चैनल की लिंक है उसे भी शेयर करें। फ्रेंड्स मैं आपसे यही कहना चाहूँगा। अब मैंने बहुत बोल लिया है, इसलिए अब मैं ज़्यादा समय ना गवाते हुए अब आगे का जो क्वेश्चन हमारा है उसे देखने ध्यान से हम देखें। क्या है, निहाई का क्या उपयोग है फ्रेंड्स, ये है अगला क्वेश्चन। तो देखिए फ्रेंड्स ये है क्वेश्चन, इसका जो आंसर है वो क्या हो सकता है, जो स्टेक होती है आपकी वो क्या उपयोग में आती है। डीएमआरसी fitter की मेंटेनर की परीक्षा में क्वेश्चन पूछा गया था। राइट आंसर जो है वो है फ्रेंड्स ऑप्शन सी, फिटिंग के लिए। मतलब आप इस पर ठोका पीटी करते हैं, सेटिंग करते हैं जॉब की, इसलिए यहाँ फिटिंग लिखा है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर, सपोर्टिंग टूल होता है निहाई हमारा एक। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हथौड़ा किस सामग्री का बनाया जाता है। तो फ्रेंड्स बताइए, हम मटेरियल बताना आपको हैमर का। तो फ्रेंड्स बताइए राइट आंसर क्या हो सकता है। राइट आंसर मैं आपको यहाँ से बताता हूँ, विथ एक्सप्लेन करके बताऊंगा। ये रहा आपका हैमर, जो कि मैंने अभी प्रीवियस क्वेश्चन बताया था कि fitter का पसंदीदा हैमर है बॉल पेन हैमर। तो यहाँ पर लिखा है, देखिए फ्रेंड्स मैं पूरा पढ़ रहा हूँ, इसे ध्यान से देखें। आपको इस बॉक्स के अंदर जो जो लिखा है वो मैं पढ़ रहा हूँ, ध्यान से देखें क्या लिखा है।
यहाँ पर लिखा है हथौड़े का निर्माण मीडियम कार्बन स्टील फोर्जिंग इस्पात ढलवा लोहा इस्पात के द्वारा होता है। इसके मुख्य चार भाग होते हैं, पृष्ठ, पीन, कपोल, नेत्र। ठीक है फ्रेंड्स, पृष्ठ हथौड़े का मुख्य भाग होता है। यह कठोरीकृत तथा बाहर की ओर कुछ उभरा हुआ उत्तल आकार में बनाया जाता है। पिन पृष्ठ का सम्मुख वाला भाग होता है। इसमें वक्र सतहों के पीटने, रिवेट शीर्ष को फैलाने, धातु को पीट कर चौड़ा करने आदि जैसी क्रियाएं की जाती हैं। कपोल पृष्ठ तथा पिन के बीच का भाग कहलाता है। इस भाग पर एक दीर्घ वृत्ताकार छिद्र होता है जिसे नेत्र कहते हैं या आई होल भी कहते हैं। कपोल का मतलब फ्रेंड्स चीक होता है, यहाँ पर कंपनी का नाम लिखाया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, इसे चीक है आप कह सकते हैं। ये जो भाग होता है आपका ये नर्म रखा जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ तक मैंने आपको बता दिया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा ये रहा, ध्यान से देखें क्या लिखा है, कीलक को फैलाकर कीलक का शीर्ष बनाने के लिए किस प्रकार के हथौड़े का प्रयोग किया जाता है। कीलक यानी होती है आपकी रिवेट। तो फ्रेंड्स बताइए अब रिवेट के लिए आप किस हैमर का प्रयोग करेंगे। यहाँ जो राइट आंसर है वही ऑप्शन सी बॉल पेन हथौड़े का प्रयोग करेंगे। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं राइट आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन सी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्या है 41, हथौड़े का नेत्र छिद्र कैसा होता है। तो फ्रेंड्स बताइए हथौड़े का जो नेत्र यानी आई होल क्या किस प्रकार का होता है। तो यहाँ जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, यानी दोनों सिरे से पतला हथौड़े का नेत्र छिद्र दोनों तरफ से पतला होता है ताकि उसमें आसानी से वेज लगाई जा सकती है। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 42, ध्यान से देखें इस क्वेश्चन को क्या है, the engineer's hammer is specified by its blank. Engineers हथौड़ा उसके खालिस्तान के द्वारा विनिर्दिष्ट या स्पेसिफाइड किया जाता है। डीआरडीओ MACHINIST 2016 की परीक्षा में क्वेश्चन पूछा गया था। फ्रेंड्स यहाँ जो भी fitter TURNER MACHINIST के स्टूडेंट हैं वह इस पीडीएफ के लिए बहुत ही उपयोगी है या आपके लिए तीनों ट्रेडों के लिए, मैकेनिकल जितनी भी ट्रेड हैं सभी के लिए, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी MACHINIST की परीक्षा हो, वेल्डर की हो, fitter की हो या TURNER की हो, सभी एग्जाम में ये क्वेश्चन जो मैं बताता हूँ वो पूछे जा चुके हैं। इसलिए मैं कहता हूँ कि सभी ट्रेडों के लिए बहुत ही उपयोगी पीडीएफ है आपके लिए। तो बताइए फ्रेंड्स यहाँ राइट आंसर क्या हो सकता है। यहाँ जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, यानी वेट के अनुसार। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा जो कि ये छेनी का अनुप्रस्थ काट होता है अक्सर किस प्रकार का होता है। बताइए फ्रेंड्स राइट आंसर क्या हो सकता है। आपने सही समझा, राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, छेनी का अनुप्रस्थ काट होता है, यह अक्सर अष्टभुजाकार होती है। ठीक है फ्रेंड्स, सामान्यतः छेनी कार्बन औजार इस्पात यानी कार्बन टूल स्टील की बनाई जाती है तथा अष्टभुजाकार छड़ के रूप में होती है, जिससे काटते समय पकड़ने में आसानी होती है। राइट आंसर है ऑप्शन डी अष्टभुजाकार। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये रहा क्वेश्चन, छेनी सामग्री के भीतर गड़ेगी जब, मतलब जो धस जाएगी छेनी कब धसेगी ये बताना है आपको। तो राइट आंसर है ऑप्शन सी, मतलब अनीति कोण अधिक हो। ठीक है फ्रेंड्स, अगर इंक्लाइंड एंगल अधिक होगा तो हमारी जो जो छेनी है, चीजल है, वो धस जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जो कि है 45। ध्यान से देखें इस क्वेश्चन को, क्या है, सेट हैमर का उपयोग किया जाता है, तो कहाँ किया जाता है सेट हैमर का प्रयोग? राइट आंसर है ऑप्शन है समकोण पर शोल्डर बनाने के लिए हम सेट हैमर का प्रयोग करते हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है 46, क्या है, फोर्जिंग में ड्रिफ्ट का उपयोग किया जाता है, क्यों? तो बट यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, बिना समय गवाए हुए हम यहाँ पर राइट आंसर बता रहे हैं आपको। पंच द्वारा किए गए सुराख को बड़ा करने के लिए हम ड्रिफ्ट का प्रयोग करते हैं। होलो को एक सीध में लाने के लिए भी हम ड्रिफ्ट का प्रयोग करते हैं। फ्रेंड्स, ये भी क्वेश्चन को आप ध्यान में रखें। फ्रेंड्स, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक जरूर कर दें, क्योंकि फ्रेंड्स आपकी एक लाइक से मुझे बहुत ही मोटिवेशन प्राप्त होती है और मेरी इच्छा होती है कि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी कंटेंट लाता रहूँ, ऐसी वीडियो आगे भी लाता रहूँ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा सैंतालीसवां, स्वेजेस बनाए जाते हैं। तो बताइए फ्रेंड्स, स्वेजेस किस, ये एक टूल है हमारा फोर्जिंग का, किससे बनाए जाते हैं? राइट आंसर है option D, high carbon steel के। अब मैं थोड़ा सा इसे एक्सप्लेन भी करके बता देता हूं आपको। स्वेजेस ब्लॉक प्राय high carbon high carbon steel के बनाए जाते हैं। यह फोर्जिंग कार्यों में सहारने के लिए प्रयोग किए जाते हैं। स्वेज ब्लॉक में भिन्न भिन्न साइज के आयताकार, त्रिभुजाकार, गोल व चौकोर व एल आकार के सुराख बनाए जाते हैं। तो आप समझ गए होंगे स्वेजेस क्या होते हैं और किस लिए प्रयोग किए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, अड़तालीसवां क्वेश्चन है, नेकिंग में औजार प्रयोग होते हैं कौन से? तो फ्रेंड्स यहाँ नेकिंग में हम ऑप्शन सी फुलर व हैमर का प्रयोग करते हैं। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी फुलर व हैमर। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा उनचासवां, फोर्ज का प्रयोग ब्लैक स्मिथी में किया जाता है। इसके जिस भाग में कोयला डालकर आग सुलगाई जाती है उसे खालिस्तान कहते हैं। ऑप्शन आपको यहाँ मिलेंगे, देखिए फ्रेंड्स आपको ऑप्शन ये रहे। तो बताइए फ्रेंड्स, आग कहाँ सुलगाई जाती है? हुड में, ट्यूअर्स में, हर्थ में या टैंक में? तो राइट आंसर है ऑप्शन सी हर्थ में। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ राइट आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा यहाँ पर, जो कि ये फिफ्टी क्वेश्चन, ध्यान से देखें इस क्वेश्चन को, क्या लिखा है, फोर्ज में कूलिंग टैंक रखा जाता है ताकि, तो फ्रेंड्स बड़ा ही सरल क्वेश्चन है, ऑप्शन यहाँ पर बी यहाँ पर जो है राइट आंसर है आपका, नोजल या ट्यूयर्स को ठंडा रखने के लिए हम कूलिंग टैंक का प्रयोग करते हैं। नाम में ही कूलिंग है, ठंडा रखना, तो यहाँ जो राइट आंसर है ऑप्शन बी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 51, क्या है, फोर्ज के ड्राई ट्यूअर्स को गर्मी से बचाने के लिए खालिस्तान करते हैं। तो यहाँ पर राइट आंसर है ऑप्शन सी, फायर क्ले से ढका जाता है। फ्रेंड्स यहाँ पर सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एज इट इज आपके परीक्षा में पूछे जाएंगे, तो सभी क्वेश्चन को आप ध्यान से देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन होने वाला है जो कि ये रहा आपके सामने, फोर्ज एनविल को निहाई भी कहते हैं, इसे निम्न में से खालिस्तान से बनाया जाता है। तो फ्रेंड्स निहाई को किससे बनाया जाता है? राइट आंसर ऑप्शन ए कास्ट स्टील से, राइट आंसर है ऑप्शन ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा 53, क्या है? एनविल एक फोर्जिंग टूल है, इस पर गर्म धातु की फोर्जिंग की जाती है, इसकी खालिस्तान सतह हार्ड होती है। राइट आंसर क्या है? ऑप्शन बी, वर्किंग फेस जो होता है वहां पर हार्ड रखा जाता है ताकि वहां पर स्केचेज ना आए, स्क्रैचेज ना आए, इसलिए यह फेस को जो है हार्ड कर दिया जाता है वर्किंग फेस को। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होगा फ्रेंड्स, क्योंकि हमारी वीडियो जो है 10 मिनट से ऊपर की हो गई है। एनविल का स्टैंड बनाया जाता है, तो फ्रेंड्स जो एनविल का स्टैंड होता है वो किस मटेरियल का बनाया जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन ए, कास्ट आयरन का बनाया जाता है, क्योंकि इसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ जो होती है वो सबसे ज़्यादा होती है। फ्रेंड्स यहाँ पर हमारी वीडियो जो है समाप्त होती है। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन यानी घंटे को दबा दें ताकि आपको आगे की वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो सकें। फ्रेंड्स टेस्ट की वीडियो आपकी कल प्रोवाइड की जाएगी और अभी तक आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से नहीं जुड़े हैं तो लिंक आपको व्हाट्सएप की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई हुई है, वहां जाकर सबसे पहले आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ जाएं। ऊपर एक लिंक आ रही है जो कि हमारे इंस्टाग्राम चैनल की है, तो आप वहां पर भी हमें जो है फॉलो कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना तो ना भूलें आप, क्योंकि एक लाइक से हमें बहुत ही मोटिवेशन प्राप्त होती है।